दोस्तो अगर आप लोग भी credit card पे EMI के थूरू कोई भी product purchase करना चाते हो तो आज इस वीडियो मैं आप लोग को full process बताने वाला हूँ पुरा live demo करके दिखाने वाला हूँ कैसे आप लोग कोई भी product EMI के थूरू purchase कर सकते हो credit card पे दोस्तो जब भी हमें कोई credit card से purchasing करनी होती है EMI के थूरू तो हमारे मन में कई सारे doubts आते हैं जैसे की EMI हमें खुछ से calculate करनी पड़ती है या फिर EMI बैंक वाले का पहले से ही calculate करके देते हैं या फिर हमें कश्मर केर से bank या फिर live card के कश्मर केर से बात करना पड़ता है तो सा इना समय को आई वीडियो श्टार्ट करते हैं सबसे पहले तो आप लोगो फ्लिपकार्ट यानि कि जिस भी प्लेटफॉर्म से स्वापिंग करनी हो उसको आप लोगो उपन होने के बाद आप सबसे उपर जो सर्च बार देख रहे हो यहां पर आप लोगो प्रोड़क का न जो आप समय दिया हुआ है इस पर आप लोगो को क्लिक कर देना है जैसे आप लोग इस पर क्लिक करोगे तो प्रोड़क के सारे वरियंट्स आपके सामने ओपन होकर आ जाएंगे तो यहां पर आप देख लोगे कि प्रिज्म करस्त यहां पर दिया हुआ है 25,250 जिसकी यहां पर प्राइस है और ये no cost EMI पे भी उपलब्द है तो यहाँ पर मैं इसको 6GB RAM 128GB Intel Learn Memory वाला मैंने select कर लिया है तो इस तरीके से आप लोग को जो भी product खरीदना हो यानि कि जिस भी variant में खरीदना हो उसको आप लोग सलेट कर लोगे पर लोग इस पेश पर आजाओगे तो यहाँ पर पर लोग इसके बाल पूरे तरीके से चेक कर लेना चेक करने के बाद आप लोग को scroll down करके नीचे जाओगे तो आप लोग product के बारे में सारी information आपको मिल जाएगी तो यहाँ पर आप दे सकते हो कि यह से कि लिखा गया 10% stand discount with HDFC bank credit card and debit card EMI transaction इसकाती 10% stand discount आपको debit card transaction पे भी मिलता है इसकाती 5% unlimited cashback on flip card access bank credit card पे भी आप लोग को मिलता है तो यहाँ प आप जैसे तो free delivery का भी option में इसका ती no cost EMI का भी आपको option में इसका प्रॉडक्ट exchange का भी आपको option मिल जाए इसके बाद यहाँ पर आप लोग को जो buy now का सबसे नीचे option दिया हुआ है इस पे आप लोग को click कर देना है जैसे आप लोग add and continue का option पे click कर देना है जैसे आप लो आप लोग अपना address चेंज भी कर सकते हो इसके बाद यहाँ पर आप लोग को सारी summary यहाँ पर सो कर रहा है जिससे कि आप पर प्रॉडर्ट का यहाँ पर 25,250 रुपए प्राइस है इसके यहाँ पर आप लोग को complete mobile protection for one year तो अगर आप लोग अपने mobile protection के लिए यह one year की warranty बढ होना चाहते हो तो 2699 रुपए आप लोग को extra pay करने पड़ेगे बढ़ अगर आप लोग नहीं चाहते हो तो आप लोग कुछ नहीं करना यहाँ पर जो cut का option दिया हुआ है इसी पर आप लोग को cut कर देना नहीं तो आप लोग को 2699 रुपए extra pay करने पड़ेंगे तो यहाँ पर रिमूब के option पर क्लिक कर दोगे तो यह अपने आप रिमूब हो जाएगा इसके बाद आप जैसकते हो कि आपके जो order यानि की जो product का price है यहाँ पर 25,250 delivery charges कुछ नहीं है इसके बाद आप लोग को normally continue button पर क्लिक कर देना जैसे आप लोग continue button पर क्लिक करोगे यहाँ पर आ इसके बाद यहाँ पर स्कॉर्डान को करके निचे जाओगे तो यहाँ पर आप लोग को option मिलेगा EMI का तो अगर आप लोग EMI प्यानिक नो कॉस्ट EMI पर लेना चाहते हो product तो आप लोग को इसी पर क्लिक करके आप लोग को continue करोगे आप लोग इस पेच पर चले आओगा तो मैं आपे HDFC Bank का credit card यहाँ पर select कर लेता हूँ तो जैसे आप लोग HDFC Bank का credit card यहाँ पर select करते हो वैसे ही आप दे सकते हो कि जो installment आपको देनी है अपने आप calculate होके आ जाती है जैसे कि मैंने आपको वीडियो को शुरुआत में बताया था कि क्या आपको खुद calculate करनी है नह 9 मैंने का तो तीत समस्ट अफ्ट करते हो तो इसमें आपको लोग को 8,000, 186,000 रुपय पे करने पड़ेंगे अगर आप लोग च्छा मैने का subscribe करते हो तो इसमें आप लोग को पर मंत 4,000, 84.000 रुपय का EMI पे करना पड़ेगा अगर आपको नह प्रुद करते हो तो इसमें आप लोग को दूसरा option मिल जाता है interest पर तो यह भी आप चूज कर सकते हो बट यहाँ पर मैं आप लोग को no cost EMI के बारे बता रहा हूँ तो यहाँ पर मैं 6 मेने वाला threat कर लेता हूँ तो इस तरीके से आप लोग को जो भी suitable लगे है आप लोग threat कर लेना इसके बाद आप लोग को यहाँ पर score down करके नीचे जाना है तो यहाँ पर आप दे सकते हो कि आपके order से संबंदी यानि कि product संबंदी सारे यहाँ पर detail सो कर रही है जिसे कि product का जो price है वो 25,250 है और delivery charges free है इसके आति यहाँ पर interest जो लग रहा है वो 1,038 रुपए है तो no cost EMI के जो discount के तरहत यह flip card ने इसको पहले ही minus कर दिया है 1,038 रुपए minus हो गए है यहाँ जो bank का offer दिया गया 10% instant discount के अंतर गा 750 रुपए भी less कर दिया है तो आपके credit card से तुरंते 30,462 रुपए debit हो जाएंगे और इसके बाद आप लोग को EMI हर महिने 4,84 रुपए का पे करना पड़ेगा और एक चीज़ आओ मैं आपको बसा दूँ कि 30,462 तो आप लोग को cut हो रहा है तुरंते आपके credit card से बट जो EMI वो 4,84 रुपए की पड़ रही है तो mobile का price पड़ जा रहा है आलमोस 24,000 something का पड़ जाएगा तो एक चीज़ आप लोग हमेशा ध्यान रहेंगे जो interest यहाँ पर आप लोग का flip card पहले minus कर रहा है वो interest आपके statement में add होके आएगा तो वो add होके ही आपको देना पड़ेगा EMI बाई तो इसके बाद आप लोग को कुछ नौर्मली कुछ नहीं करना है यहाँ पे continue कर देना और इस वेज़ पर सबसे पहले आप लोग को credit card number फिलप करना इसके बाद फिर यहाँ पे relative फिलप करना है इसके बाद CVV नंबर यहाँ पे प्रोसेसिंग के बाद आपका आडर नमबर दिया हुआ है इसके बाद यहाँ पर आपका आडर नमबर दिया हुआ है इसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा प्रोसेसिंग हो गया है इसके बाद आपके आडर की समरी यहाँ पर सो कर रहे है तो इस तरीके से आप आप लोग बेहाद आसानी से नो कोश्ट EMI पे कोई भी पर्चेजिंग कर सकते हो क्रेट कार्ड के थू सुरचे ट्राइब